फर्जी अनामिका शुक्ला चर्चित मामले में अमेठी से एक फर्जी अनामिका शुक्ला को गिरफ्तार किया गया है। देखिए, फर्जी अनामिका शुक्ला के नाम पर नौकरी प्राप्त करना ये चर्चा का विषय बना हुआ है। अमेठी जहां पूरे देश में चर्चा का विषय बनी फरिया नाम की अनामिका शुक्ला के नाम पर फर्जी दस्तावेजों के सहारे नौकरी करने का मामला छह जून को अमेठी बेसिक शिक्षा अधिकारी ने दर्ज कराया था। उसी मामले में अमेठी कोतवाली पुलिस ने बस स्टैंड के पास से फर्जी अनामिका शुक्ला को गिरफ्तार किया है। पकड़ी गई फर्जी शिक्षिका कन्नौज जिले के विष्णुगढ़ थाना क्षेत्र के सरदाई गांव की रहने वाली है। एस पी ने बताया कि आरोपी अनामिका शुक्ला के नाम पर उसके शिक्षिका प्रमाण पत्र, आधार कार्ड और निवास प्रमाण पत्र कस्तूरबा गांधी विद्यालय अमेठी में नौकरी कर रही थी, जिसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। Bureau report, H B N news.
Ma'am, Amethi में अनामिका शुक्ला की बात सामने आई, क्या है मामला?
ये अनामिका शुक्ला की फर्जी भर्ती घोटाले में अमेठी में भी कस्तूरबा गांधी विद्यालय में अनामिका शुक्ला नाम से एक शिक्षिका कार्यरत थी। उसी संदर्भ में छह तारीख को बी एस ए द्वारा एक मुकदमा यहाँ पर फर्जी दस्तावेजों के तहत फर्जी भर्ती का एक मुकदमा दर्ज कराया गया था। उसमें अमेठी में जो अनामिका शुक्ला के नाम से जो लड़की यहाँ कार्यरत थी, आरती नाम है, जो थाना विशुनगढ़ कन्नौज की मूलतः रहने वाली है और अमेठी में वो नवंबर के बाद से अट्ठाईस नवंबर के बाद से ज्वाइन करके कार्यरत थी। उस लड़की को आज थाना अमेठी की पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है।
क्या कार्रवाई की जाएगी?
ये जो अनामी ये अनामिका शुक्ला के नाम से जो लड़की है आरती, इसका इसके तीन उपनाम हैं, आरती और आकृति और अन्नू। कन्नौज की रहने वाली लड़की है ये। अट्ठाईस नवंबर को ये लड़की यहाँ पर कार्यरत हुई थी। इसमें जो इनका मे, मेन मास्टरमाइंड था पुष्पेंद्र, जिसको एस टी एफ द्वारा गिरफ्तार किया गया है, उसके ये संपर्क में आई थी और नौकरी का झांसा देने के चलते इसके नाम से और अनामिका शुक्ला के सारे डॉक्यूमेंट्स को फॉर्ज करके इस लड़की को यहाँ पर नौकरी दिलवाई गई थी। इसको ये जानकारी नहीं थी कि इसके साथ साथ अन्य कई जगह पर कई लड़कियों को सेम नाम से नौकरी दी गई है। दो लाख रुपए में ये पूरी बात तय हुई थी और जब ये लड़की असमर्थ रही कि मैं दो लाख रुपए एक साथ नहीं दे पाऊंगी, तो ये तय हुआ कि हर सैलरी से फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करके किश्तों में पुष्पेंद्र को पैसा वापस करेगी।